नमस्कार, आप देख रहे हैं RAD News और मैं हूं बीना सिंह आपके साथ। इस वक्त मैं हूं विधानसभा के परिसर में और आज जिस तरह सरकार को विपक्ष घेरने की कोशिश कर रही है हर अहम मुद्दे पर, आपको बता दें कि तेजस्वी जो है जब अपने आवास से यहां पहुंचे तो बहुत ही अनोखे अंदाज में ट्रैक्टर पर सवार होकर वो विधानसभा पहुंचे हैं और इस सत्र के से रिलेटेड जो सारी जानकारी है इस पर बात करने के लिए हमारे साथ RAD News के संपादक योगेश जी हैं। सबसे पहले हम तेजस्वी के मुद्दे को उठाएंगे कि वो जिस तरह यहाँ पहुँचे हैं इस पर आप क्या कहेंगे, उनका रुख किस तरह का था?
देखिए देखिए बिना तेजस्वी यादव जो है सरकार को घेरने की पूरी रणनीति बता बनाए हैं। वो विपक्ष के नेता हैं और विपक्ष के नेता होने के कारण उनकी जिम्मेवारी भी बनती है कि जनता से जुड़े आम मुद्दे को वो उठाएं और ज़ोरदार तरीके से उठाएं। आज वो ट्रैक्टर से अपने आवास से यहाँ पहुँचे विधानसभा। इसका मतलब एक संकेत देना था कि सरकार जिस तरह से लगातार पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ा रही है, किसानों के मुद्दे पे मौन साधी हुई है, उसको लेकर के लोगों को ध्यान आकर्षित करना था उनका कि सरकार इसे देखे। हालांकि उन्हें विधानसभा के अंदर ट्रैक्टर से आने नहीं दिया गया, उन्हें गेट पे ही रोक दिया गया और कहीं ना कहीं वो कामयाब हुए हैं लोगों का ध्यान आकर्षित करने में, ये जताने में किसानों और किसानों के मुद्दे को लेकर जो है सरकार गंभीर नहीं है। और हम आपको बता दें कि ये जो बजट सत्र है ये काफ़ी हंगामेदार होने वाला है। विपक्ष जो है सरकार को उन हर मुद्दों पे घेरने की पूरी रणनीति बनाया है जो सरकार के लिए काफ़ी मुश्किल होगा जवाब देना भी, क्योंकि आप जिस तरह से जानते हैं कि कोरोना में जगह-जगह से फर्जीवाड़े की खबरें आ रही है। आपने देखा कि जो कांग्रेस के नेता थे वो प्रदर्शन कर रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे और दूसरे जो विपक्ष के नेता हैं, दूसरे दलों के नेता हैं, वो भी प्रोटेस्ट कर रहे थे कोरोना में फर्जीवाड़ा जो हुआ है उसकी जांच की मांग को लेकर के। तो विपक्ष जो है बहुत ही मजबूत है और सरकार को घेरने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ने वाला है।
योगेश जी, हमें ये बताइए कि किन किन अहम मुद्दों पर आपको लगता है कि आज जो है विपक्ष सरकार सरकार को घेरेगी?
देखिए, बात करें आज की तो आज तो आ, अब सेकेंड हाफ में जो होना है वो बजट पेश किया जाएगा उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद की ओर से। बजट पे चर्चा होगी और बजट में क्या कुछ मतलब आ, आ, आम लोगों के लिए किन मुद्दों को सरकार लाती है। हालांकि जो आर्थिक सर्वेक्षण होता है उसमें सरकार की जो झलक है वो दिख जाती है कि क्या कुछ करने वाली है। और उसके मुताबिक सरकार ने कहा है कि जो सरकार की ये बजट है जो जनप्रिय होगी, लोकप्रिय होगी और लोगों को हित में, हितों को ध्यान में रख कर के बनाई गई है। खास करके उस पर कोरोना का असर दिखेगा। और आज राज्यपाल के अभिभाषण पे भी धन्यवाद प्रस्ताव पेश होना है। तो फिलहाल तो यही दो आज मामले हैं जो मुख्य रूप से सदन में रखे जाएंगे।
विधानसभा में जो हंगामे हुए, बाहर जो नारेबाजी हो रही थी, और वो किस तरफ इशारा कर रही है कि अंदर क्या कुछ होने वाला है?
देखिए, विधानसभा वो जगह होता है, इसे लोकतंत्र का सबसे पवित्र मंदिर कहा जाता है। विधानसभा जहाँ पूरे राज्य के प्रतिनिधि यहाँ पे चुने हुए प्रतिनिधि आते हैं और सरकार से अपनी मांगों को लेकर के वो जो है वो अपना अपनी बात रखते हैं, अपनी जनता के मुद्दे को उठाते हैं और सरकार का ध्यान आकर्षित करते हैं, वो जगह होता है। तो आज जो विधानसभा में नारेबाजी और जो जैसा कि आपने देखा कि कोई प्याज लेकर के और धान के साथ ये सब जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं यही दर्शाता है कि महंगाई जो है चरम पे है और महंगाई को लेकर के जो है लोग त्रस्त हैं और इसी की ओर लोग जो है सरकार का ध्यान खींचना चाहते हैं। जिस तरह से अभी आपने देखा कि पेट्रोलियम पदार्थ की कीमतों में अचानक जो सौ से ऊपर पार कर गया है, तो ये सब चीज़ें हैं जो बहुत ही आम लोगों के जनजीवन पे असर डाल रहा है। लोग जो विधायक हैं, जो नेता हैं, जो जनता से जुड़े होते हैं, वो सरकार का ध्यान इस ओर खींचना चाहते हैं। इसका मतलब यही है।
योगेश जी, ये बताइए कि क्या सदन में अभी जो है kisan andolan का मुद्दा भी अहम रूप ले सकता है?
बिल्कुल, देखिए, किसान जैसा कि तेजस्वी यादव ने आज अपने आवाज़ से यहाँ तक विधानसभा के गेट तक ट्रैक्टर से चलकर आए, उस उनका सिंबॉलिक अर्थ यही था कि किसानों के मसले पे जिस तरह से किसान पिछले लगभग पचासी से नब्बे दिनों से दिल्ली के विभिन्न बॉर्डरों पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो सरकार चुप है, वार्ता भी बंद हो गई है और किसान कह रहे हैं कि हम वार्ता के लिए तैयार हैं, सरकार हमारे पास प्रस्ताव दे भेजे। तेजस्वी यादव इससे पहले भी बिहार में आंदोलन कर चुके हैं किसानों के हक को लेकर के, उनके समर्थन में को लेकर के, तो कहीं ना कहीं ये मुद्दा ज़रूर उठेगा। आप जानते हैं कि जिस एमएसपी को लेकर के आ, kisan andolan कर रहे हैं, वो एमएसपी में बिहार में मंडियां जो है उन्नीस दो हज़ार पाँच में ही शायद ख़त्म कर दी गई है, जो हमारी जानकारी है। 2005 में ही नीतीश सरकार ने ख़त्म कर दिया था। तो ये मुद्दा तो गरमाना ही गरमाना है, नहीं गरमाने का मतलब ही नहीं है, विपक्ष उसे उठाएगा ही उठाएगा।
तो अभी हमने बात की योगेश जी से, इन्होंने पूरे बजट सत्र का जो है वो आकलन करके बताया हमें कि किस तरह हंगामेदार जो है सदन के अंदर हंगामेदार जो विपक्ष है वो लगातार सवाल करेगी सरकार से, उसको हर तरह से घेरने की कोशिश करेगी और बिहार के जो अहम मुद्दे हैं, रोजगार हो गई, जो महंगाई है, इस पर भी सरकार को घेरने की पूरी कोशिश करेगी।